आज मैं लेकर आई हूँ ठंडी ठंडी तरोताजा करने वाली गर्मी की ऐसी रेसिपी जिसका एक ग्लास आपको तुरंत ठंडक और एनर्जी देगा। गर्मियों में आम पना लू से तो बचाता ही है, साथ ही में इससे रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़कर पाचन क्रिया भी ठीक होती है। लेकिन आम पना बनाने में टाइम ज्यादा लगता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको आम पना बनाने का ऐसा तरीका बताऊंगी जिसे आप एक बार बनाकर छह महीने तक स्टोर कर सकते हैं, जिसे बनाने में समय कम लगता है और पना ज्यादा मात्रा में बनता है। मतलब टाइम और मनी दोनों की बचत ही बचत। नमस्कार, smart tips with jyoti में आपका स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं। आम पना बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक किलो आम लिए हैं। यदि आपको कम मात्रा में आम पना बनाना है तो आप आम कम लेकर उसी परसेंटेज में बाकी इंग्रेडिएंट्स ले लीजिए। पना बनाने के लिए इस तरह के हरे हरे कच्चे और टाइट वाले आम ले। जब आप इस तरह की कैरी से पना बनाएंगे तो वो ज़्यादा टेस्टी बनेगा। मैंने कैरी को रात भर पानी में रख दिया था ताकि उसकी पूरी गर्मी निकल जाए। दो कप पुदीना लीजिए और दो कप ही कटा हुआ हरा धनिया ले। धनिया से गर्मी में ठंडक मिलेगी और पन्ने का टेस्ट भी अच्छा आएगा। कैरी को छील लीजिए। पारंपरिक तरीके से जो पन्ना बनता है उसमें कैरी को छीलते नहीं है, डायरेक्ट उबाल लेते हैं। लेकिन कैरी को डायरेक्ट उबालने से कैरी का बहुत बड़ा मोटा छिलका वेस्ट हो जाता है, जिससे पन्ना कम बनता है। कैरी के छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए। कैरी के छोटे छोटे टुकड़े करने से बाद में पन्ना बनाना आसान हो जाएगा। मैंने पूरी कैरी को छीलकर उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। कुकर में कटा हुआ आम डालकर दो से ढाई कप पानी डालें। कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर चार पांच सीटी ले लें। चार से पांच सीटी में कैरी अच्छे से पक जाएगी। अब गैस बंद करके कुकर को ठंडा होने दें। मिक्सर के पॉट में पकी हुई आधी कैरी डालकर काला नमक दो टेबलस्पून, नमक डेढ़ टेबलस्पून, काली मिर्च पाउडर एक टेबलस्पून, भुना हुआ जीरा पाउडर एक टेबलस्पून और इलायची पाउडर एक टेबलस्पून डालें। इलायची से टेस्ट अच्छा आएगा और इलायची गर्मियों में ठंडक देगी। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना डालें। मैंने धनिया और पुदीना को अच्छे से धो लिया था। थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सर को रुक रुक कर चलाते हुए इसका एक फाइन पेस्ट बना ले। इस पेस्ट को छलनी से छान ले। अब बची हुई कटी हुई कैरी, पुदीना और धनिया मिक्सी के पॉट में डालकर इसका भी फाइन पेस्ट बनाकर छलनी से छान ले। मैंने एक किलो कैरी ली थी, इसलिए मुझे दो बार पीसना पड़ा। यदि आप कम कैरी ले रहे हैं तो आपको एक ही बार पीसना पड़ेगा।
aam panna ज़्यादा दिनों तक स्टोर करने के लिए हम इस पेस्ट से सिरप बनाएंगे, जिससे हम जब चाहे तब एक मिनट में aam panna तैयार कर सकेंगे। यदि आप सिरप नहीं बनाना चाहते हैं, aam panna आपको कम मात्रा में बनाना है, तो इस पेस्ट में आप थोड़ी सी चीनी मिलाकर इसे स्टील के कंटेनर में फ्रिज में सात आठ दिनों तक रख सकते हैं। सिरप बनाने के लिए गैस पर कढ़ाई रखकर उसमें एक किलो चीनी डालें। हमने एक किलो कैरी ली थी, उस हिसाब से उसमें एक किलो ही चीनी लगेगी। इसमें दो कप पानी डालें। मीडियम फ्लेम पर मिश्रण को लगातार चलाते रहे। यह सिरप बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ एक बार बनाकर रख लीजिए, फिर जब दिल चाहे निकाले, पानी मिलाए और बस aam panna तैयार हो जाएगा। देखिए, चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। हमें यहाँ पर चाशनी नहीं बनानी है, चीनी बस मेल्ट हो जाए। इस स्टेज पर हमने जो आम का पल्प तैयार किया था वो डालें। मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें इसे इतना पकाना है कि इसमें थोड़ा सा चिपचिपापन आ जाए। सिरप तैयार हुआ या नहीं, इसकी जांच करने के लिए थोड़ा सा सिरप उंगली पर लेकर देखें। यदि उसमें थोड़ा सा चिपचिपापन आ गया है, मतलब सिरप तैयार है। हमें इसको एक तार की चाशनी बनने तक नहीं पकाना है। बस इस स्टेज पर गैस बंद कर दें। यदि आप इस ड्रिंक को बाजार जैसा लुक देना चाहते हैं तो इसमें दो pinch green food colour add कर सकते हैं। मैंने नहीं डाला है। अभी ये थोड़ा पतला लग रहा है, लेकिन ठंडा होने पर ये गाढ़ा हो जाएगा। इस स्टेज पर इसमें दो टेबलस्पून नींबू का रस डालें। ध्यान दें कि नींबू का रस गैस बंद करने के बाद ही डालें, नहीं तो हमारा जो सिरप है उसमें कड़वाहट आ सकती है। नींबू के रस से पानी का टेस्ट अच्छा आएगा और कभी-कभी शरबत में चीनी का जो क्रिस्टलाइजेशन होता है वो नहीं होगा। अच्छे से मिक्स करके मिश्रण को ठंडा होने दें। लीजिए, हमारे आम पन्ने का सिरप तैयार हो गया है। अब आप लीजिए कांच की एक बोतल और उसमें इस सिरप को भरकर रख दें। ये देखिए कितनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी लग रही है। खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है, लेकिन वो मैं आपको बता नहीं सकती। इस तरह सिरप को और भी बोतल में भरकर रख दे। अब आपको जब भी aam panna बनाना है, एक ग्लास ले, उसमें थोड़ा सा सिरप डाले, ठंडा ठंडा पानी डाले। आप चाहे तो इसमें आइस भी डाल सकते हैं, लेकिन आइस हेल्थ के लिए नुकसानदायक होने से मैं आइस का बहुत कम यूज करती हूँ। चम्मच से ड्रिंक को अच्छे से मिक्स कर ले। ऊपर से पुदीना की एक पत्ती और नींबू के स्लाइस से इसे डेकोरेट कर ले। दोस्तों, aam panna बनाने की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें और खुश रहें।